तो हेलो व्हाट्सअप, कैसे हैं आप सब? तो भाई साहब audit को लेके अगर आप हो टेंशन में तो मैं कहता हूं टेंशन दी अब कोई गल नहीं है। जिस वीडियो का था आपको इंतजार वो मैं लेके आ गया हूं आपके साथ। That is the must do topic. Sir ये मस्ट do topics क्या है? एबीसी एनालिसिस। मैंने कहा वो वर्ड यूज भी मत करना, आईसीएआई को पसंद नहीं है, ठीक है। हम यहां पे मस्ट do topics की बात करेंगे, यानी अगर आपने इन टॉपिक्स को छोड़ने का भी सोचा ना तो आप बहुत गलत करो, ठीक है। इन टॉपिक्स को तो करके जाना ही जाना है और आप मेरे से पूरा वादा करेंगे कि सर इस बार तो audit में हम पक्का पक्का 60 प्लस लेके आएंगे। वीडियो को जल्दी से अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो फटाफट लाइक कर दीजिएगा। सर लाइक टारगेट कितना रखेंगे? लाइक टारगेट रखेंगे 400 लाइक्स का, बिकॉज मुझे पूरा विश्वास है इस बार आप अपने एग्जाम्स में 50% नहीं, 100% नहीं, 200% नहीं, 400% देने वाले हैं। तो पूरी पॉजिटिविटी के साथ शुरू करते हैं सर वीडियो। किस तरीके से आपने कवर करके चलना है ध्यान से समझते जाना, पूरी वीडियो को एंड तक देखना, क्योंकि हर चीज मैं आपको डिटेल में बताता जाऊंगा कि कैसे आपने क्या कवर करके चलना है, ठीक है सर। तो सबसे पहले मैंने आपके लिए क्या किया, मैंने ना पैकेजेस बना दिए, यानी मैंने देखा, एनालाइज किया पास्ट पेपर्स को और फिर उस हिसाब से मैंने देखा कि यार ये टॉपिक्स मिला के ना तो इतने 15 से 20 नंबर के आते ही आते हैं, ये टॉपिक्स मिला के 20 से 25 नंबर के आते आते हैं। And trust me this is going really really well. Even जो मई 23 का out of the box paper आया वो भी इससे मैच कर गया। आप अगर चाहो तो यूट्यूब पे बस सर्च कर देना मस्ट do topics और आपको मई 23 की वीडियो मिल जाएगी, उसको क्वेश्चन पेपर से मिला देना, मजा आ जाएगा, ठीक है सर। तो सबसे पहली चीज आ जाती है प्रोफेशनल एथिक्स और क्वालिटी वाला पार्ट। इसमें आपने क्या करना है, professional ethics, peer review, quality review, SQC 1, SA 220, ये तीनों चैप्टर्स ही मिला के या तीनों टॉपिक्स मिला के ही ये आपको 20 नंबर दे जाएंगे। जी हां, 20 नंबर मुफ्त मुफ्त मुफ्त, सिर्फ तीन टॉपिक्स करने से आप कह सकते हो आपका जो पासिंग मार्क्स है 40%, उस 40 का बीस परसेंट, 20 तो आपके इसी में ही आ गए। बट इसमें आपने दोस्त एक बात ध्यान रखनी है, प्लीज मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर मैं आपसे बोलता हूं प्रोफेशनल एथिक्स तो ये आप एंड टू एंड करके चलेंगे। सर एंड टू एंड का क्या मतलब है? जो इनिशियल प्रोविजंस होते हैं, सेक्शंस वाला पार्ट होता है, fundamental principles of ethics, threats, वो वाला पार्ट आप अच्छे से करके चलेंगे। इवन जो केवाईसी गाइडलाइन है वो पूरा का पूरा आपने अच्छे से करना है, उसमें कोई कंजूसी नहीं करनी। जो क्लॉजेस वाला पार्ट है उसको भी आपने अच्छे से करना है। और जो आखिरी में जो हमारी काउंसिल जनरल गाइडलाइंस और एथिकल स्टैंडर्ड बोर्ड के डिसीजंस अलोंग विद वो प्यारा टॉपिक याद है आपको, नो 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 क्लार क्लार क्लार, हाँ नो क्लार, उसको भी आपने अच्छे से करके चलना है। एंड मैं सच्ची बताऊं यही गलती मई 23 में कई सारे बच्चों ने करी। उन्होंने सो-, सोचा सिर्फ प्रोफेशनल एथिक्स का मतलब ना क्लॉजेज होता है, तो सिर्फ क्लॉजेज करके सारे के सारे बच्चे पहुंच गए। अब जब पेपर में नो क्लार का क्वेश्चन दिखा तो एवरी वन वाज टर्न। तो मैं चाहता हूं आप नवंबर 23 के लिए प्लीज ये मिस्टेक ना करें, तभी मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं। मैंने क्या आपको बोला, आप 120 मार्क्स की प्रिपरेशन करो, क्या आप 100 मार्क्स की प्रिपरेशन करो, क्या आप 90 मार्क्स की प्रिपरेशन करो? The answer is no. Let's be practical. हम चार्टर्ड अकाउंटेंसी का पेपर दे रहे हैं तो प्रैक्टिकल बात करते हैं। मैं आपसे इस वीडियो में सिर्फ एग्जेम्पशन चाहता हूं, that means 60 plus marks, nothing more than that, nothing less than that. अगर आप 60 प्लस लाते हो बेस्ट है, नथिंग मोर देन दैट मतलब तो आ जाए तो अच्छी बात है, बट उससे कम अपन बर्दाश्त नहीं करते, ठीक है। 40 लाने तो, तो आपको 2 मिनट में पता चलेगा कि 40 कैसे लाते हैं, ठीक है सर। तो प्रोफेशनल एथिक्स आप एंड टू एंड करेंगे। इसी तरह जो भी मैं टॉपिक बोलूंगा उसमें कोई कंजूसी नहीं करनी, ठीक है। पीयर रिव्यू, क्वालिटी रिव्यू भी होगा, SQC 1, SA 220 भी होगा। इनमें आपने पूरा फोकस करना है कि आप नोट्स अच्छे से कवर करके जाए, बिकॉज इंस्टीट्यूट का भी जो ट्रेंड है वो ये है, वो नए नए क्वेश्चंस बना रही है। तो बेस्ट रहेगा कि आप सारे नोट्स कवर करो।
ठीक है, तो इस तरीके से आपने तीनों TOPICS कवर करने हैं। Is this point clear? Yes sir. साथ साथ आप क्वेश्चन बैंक प्रैक्टिस करके चलना, मजा आ जाएगा। फिर आता है सर पैकेज टू। अब पैकेज टू में आप क्या क्या करोगे? कंपनी audit करोगे, कारो 2020, schedule 3, LODR, audit of CFS, SA 700 की सीरीज। कंपनी audit तो मोटा माटी आपका वही है सेम जो इंटर वाला था, उसमें दो तीन सेक्शंस वगैरह ऐड हो जाते तो फटाफट आपका कवर हो जाएगा, उसमें कोई टाइम ज्यादा लगेगा नहीं आपको। कारो 2020 भी अगेन सारा क्लॉजेस का गेम है, तो क्लॉजेस आपको याद रख के चलने हैं। क्लासेस में हम ऑलरेडी अच्छे से कर लेते हैं। अच्छा चलो मैं आपको एक बात बताता हूं, अगर अभी तक आपकी audit की प्रिपरेशन ऐसी चल रही है कि आप ना सिर्फ रीड करे जा रहे हो, चीजें आपको याद नहीं हो रही, तो मैं आपको देखो सिंपल सी बात बताता हूं, you can consider going for our fast track batch. मैं आपको ये बात गारंटी के साथ कह सकता हूं कि क्लास के अंदर अंदर ही चीजें समझ भी आ जाएंगी, मेमोरी टेक्निक्स भी मिल जाएंगी, एंड क्लास के अंदर ही you will get the time to learn it all. तो बताओ इससे अच्छा आपके साथ क्या हो सकता है। एंड सच बता रहा हूं, ये सारी की सारी चीजें जो मैंने आपको बोला ना पंद्रह दिन में, तो चलो मैं आपको बताता हूं पंद्रह दिन में कैसे होगा। प्रोफेशनल एथिक्स हो गया, ठीक है, ये आपका मोटा माटी थ्री डेज में आप कवर कर लोगे। थ्री डेज का क्या मतलब है, लगभग आपको टू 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 पॉइंट फाइव डेज में आपका लेक्चर वाला पार्ट हो जाएगा, जिसमें आप चीजें समझ भी लोगे, लर्न भी कर लोगे क्लास के साथ साथ। बाकी हाफ डे में आपने अपने मोटा माटी क्वेश्चंस वगैरह प्रैक्टिस करके चलने हैं। फिर आता है peer review, quality review. Peer review की तो अमेंडमेंट वीडियो यूट्यूब पे भी अवेलेबल है, ठीक है। फिर आ जाता है क्वालिटी रिव्यू, ये भी अराउंड थ्री आवर्स की क्लास है, ठीक है। S Q C one, S A two twenty की भी अराउंड फोर आवर्स की क्लास है। एंड ट्रस्ट मी, ये जो चार घंटे हैं इसमें हम चीजें सिर्फ रीड नहीं करते, सिर्फ समझते नहीं है, इसमें आपकी लर्निंग भी हो जाएगी। तो आप ऐसा कह सकते हो अराउंड फोर डेज में आपके twenty marks done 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 with proper quality, with proper coverage. क्या ये बात समझ आई? हाँ सर। इसी तरह जो आपका पैकेज टू है, कंपनी audit प्लस कारो ट्वेंटी ट्वेंटी आपका एक दिन में हो जाएगा। LODR plus audit of CFS एक दिन में हो जाएगा। सर स्केड्यूल थ्री ये आपका एफआर वाला ही है, तो अलग से कुछ एफर्ट डालने की जरूरत नहीं है। एंड जो एस ए सेवन हंड्रेड की सीरीज है ये भी आपकी एक दिन में क्लास के साथ साथ हो जाएगी विद प्रॉपर लर्निंग। तो ये भी कितनी दिन लगे सर? ये भी आपका थ्री डेज में हो गया। टोटल अराउंड आपने अभी तक बस सेवन डेज दिए हैं, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ सेवन डेज दिए हैं और आपके फोर्टी टू फोर्टी फाइव मार्क्स हो गए। यानी द गुड न्यूज इज आप पास तो भाई साहब हो चुके हो, तो टेंशन क्यों ले रहे हो? रिलैक्स करो, चिल करो, हो गया भाई। मैंने क्या कहा, क्वालिटी पे फोकस करना है, क्वांटिटी पे नहीं। अगर आप ठीक लिख के आओगे एग्जामिनर नंबर देगा, मजबूर हो जाएगा आपको नंबर दे, दे के आपको पास करने के लिए, ठीक है। अब मेरे को ऐसा लगता है, ऐसा मैं मानता हूं क्योंकि मेरे साथ भी ऐसा होता था यार, मुझे भी ना कॉन्फिडेंस नहीं आता, मतलब ऐसा लगता है यार थोड़ा और कवरेज कर लेते कि कल को अगर जो मैंने पढ़ा वो भूल गए तो, तो एक थोड़ा सा हमारे पास एडिशनल पार्ट होना चाहिए। तो मैं आपको बोलूंगा एक पैकेज और कवर कर लेना। Now it is your choice कि आप पैकेज नंबर थ्री करना चाहते हो या पैकेज नंबर फोर। इसमें भी आपका जो पीएसयू audit ऑटोमेटेड एनवायरनमेंट है, पीएसयू audit की आई थिंक अराउंड थ्री आवर्स की क्लास है, ऑटोमेटेड एनवायरनमेंट की भी अराउंड थ्री आवर्स की क्लास है with forty minutes revision video, PSU audit की थर्टी मिनट्स की रिवीजन वीडियो। तो आपकी class plus revision plus self revision automatically आप चार से पांच घंटे में दोनों TOPICS को इजीली खींच लोगे। और मैं बता रहा हूं पीएसयू audit के इस बार आने के काफी चांसेस है, बिकॉज पिछली बार आया नहीं और ये one of the favourite topics of institute है। ड्यू डिलीजेंस, फॉरेंसिक audit और इन्वेस्टिगेशन साइक्लिकल मैनर में आते हैं, ठीक है। तो ड्यू डिलीजेंस काफी टाइम से नहीं आया, वेरी लाइकली। फॉरेंसिक audit पिछली बार नहीं आया, उससे पिछली बार आया था, तो चांसेस हैं आ सकता है। इन्वेस्टिगेशन लास्ट टाइम ही आया, तो अकॉर्डिंगली आप डिसीजन ले सकते हो, ठीक है सर। एनबीएफसी और इंश्योरेंस audit में मैं कुछ खास कह नहीं पाऊंगा बिकॉज पिछली बार दोनों टॉपिक्स इंस्टीट्यूट ने पूछे, तो accordingly you can decide how you want to cover it, but I will suggest दोनों को कवर करके चलो, बहुत ईजी टॉपिक्स हैं। अगेन तीन पांच आठ घंटे की अराउंड क्लासेस हैं, बट उसमें आपको प्रॉपर चीजें सीख भी लोगे, लर्न भी कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं आने वाली। वेरी वेरी सिंपल चैप्टर्स, ठीक है sir. Internal management and operational audit, मेरा दिल कहता है मैनेजमेंट और ऑपरेशनल की तरफ थोड़ा ज्यादा धड़कता है, but still I feel around five to six hours की क्लास है इसकी विद प्रॉपर लर्निंग, तो वो भी आप अकॉर्डिंगली देख के चल सकते हो। तो अगर मैं सबको ऐड ऐड भी करूं तब भी तीन दिन से ज्यादा नहीं बनते, तो ये भी थ्री डेज में आपको बीस से पच्चीस नंबर दे के जा रहे हैं, ठीक है sir. Package number four is about the bank audit, one of the favourite topics of ICAI. हर बार आईसीएआई बैंक audit में से पूछता है, पांच नंबर का क्वेश्चन आता है, डिस्क्रिप्टिव वाला तीन नंबर का आपको एमसीक्यू पूछा जाता है। Tax audit one of the favourite topics of ICAI, कभी एमसीक्यूज में आएगा, डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन आता ही आता है, तो ये भी आपको मिला के लगभग पांच नंबर का तो मिनिमम बनता ही है। चैप्टर टू और थ्री में से कोई एक क्वेश्चन एक आता ही आता है, तो अगेन तीनों को मिला के कंजर्वेटिव पॉइंट ऑफ व्यू से भी देखा जाए तो पंद्रह नंबर बन जाते हैं। तो एज आई सेड पैकेज थ्री और फोर में से आपको एक भी करके जाओ अच्छे से तो चल जाएगा काम, कोई दिक्कत की बात नहीं है। एंड एसेज प्लीज इसको इग्नोर मत करना, ठीक है। यानी आपने ऊपर में से कोई तीन पैकेज करने हैं और स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग करने हैं, तभी मैंने आपसे फिफ्टीन डेज मांगे थे, ठीक है। तो मैंने आपको ऐसा नहीं बोला था कि आप पांच दिन में या दस दिन में audit कर लोगे, देखो पॉसिबल ही नहीं है। पंद्रह दिन तो कम से कम देने पड़ेंगे एग्जाम्पशन के लिए, एकदम प्रैक्टिकल चलते हैं। एसेज में मैंने आपके सारे वही एसेज लिखे हैं जो पिछली बार नहीं है, because as a student point of view भी अगर मैं सोचता तो मैं वो शायद एसेज नहीं करके जाता जो लास्ट टाइम इंस्टीट्यूट ने पूछे, और मैं वही एसेज करता जो इसके अलावा बच जाते हैं। सर सेवन हंड्रेड की सीरीज का है वो ऑलरेडी मैंने ऊपर आपकी कवर करा दी है, ठीक है। एंड एसेज में जो भी स्टूडेंट्स हैं उन्होंने बस एक ही चीज पे फोकस करना है, that is the memory techniques. अगर कोई क्लास का बच्चा ये वीडियो देख रहा है प्लीज एक बार कमेंट सेक्शन में जरूर बताना how was your experience with the standards on auditing. और मैं ये भी नहीं कह रहा पूरी क्लासेस के साथ आपका कैसा एक्सपीरियंस रहा ये जरूर बताना, ठीक है, because at the end of the day your time is valuable, ठीक है। जब आप मेरे साथ बैठते हो, रूबरू होते हो, तो आप जो चीजें मैं आपको सिखा रहा हूँ वो सिर्फ आपने समझनी नहीं है, याद भी करनी है, because at the end of the day जो याद रहता है वही हम एग्जाम में लिखते हैं और उसी पे हमको नंबर मिलते हैं। और मैं चाहता हूं आप एकदम शानदार नंबरों से पास हो, इस बार का नवंबर 23 एग्जाम क्लियर करें और जल्द ही चार्टर्ड अकाउंटेंट बने, ठीक है। ये जो पीडीएफ है ये सर हमको कहां मिलेगी? This PDF will be available on my Telegram channel clear CA with Shubham Keswani, ठीक है, clear CA with Shubham Keswani, because I also believe कि अगर audit में क्लियर हो जाता है ना तो फिर सीए क्लियर हो ही जाता है। तो मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं आपको कंफर्ट मिल गया होगा इन पैकेजेस से कि कौन कौन से पैकेज को कैसे आप कर सकते हो, ठीक है। जस्ट स्टे पॉजिटिव, मजे में रहो, मजे में पढ़ो, कोई टेंशन दी लोड नहीं है, रिलैक्स, चिल एंड सब बढ़िया हो जाएगा, ठीक है। सो खुशी से पढ़ेंगे तभी आगे बढ़ेंगे। और हाँ, कमिटमेंट जरूर कर देना कमेंट सेक्शन में दैट इस time, this time I will give my best and score sixty plus in audit. Wish you the best, लगे रहो एंड यस नवंबर 23 में रॉक करेंगे।